आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Maximum water is absorbed in which part of alimentary cannal? पूछा गया कि alimentary cannal के कौन से पार्ट में मैक्सिमम वाटर जो है वो यहाँ पे अब्जॉर्ब होता है। तो alimentary cannal जो है वो माउथ से स्टार्ट होता है और एनस में जाके ख़त्म होता है, जहाँ पे वाटर सबसे ज़्यादा अब्जॉर्ब होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। स्मॉल इंटेस्टाइन जो है हम कह सकते हैं कि ये एक ऐसा ट्यूब है जहाँ पे हम कह सकते हैं कि डिफरेंट टाइप के एंजाइम्स जो हैं वो इन्वॉल्व होते हैं और ये एंजाइम्स क्या करते हैं कि यहाँ पे डिसॉल्व करते हैं जो न्यूट्रिशन होते हैं और उसके साथ साथ जो मैक्सिमम न्यूट्रिशन और वाटर पाया जाता है बॉडी में वो भी यहाँ पे स्मॉल इंटेस्टाइन से ही डिसॉल्व होते हैं। क्योंकि स्मॉल इंटेस्टाइन में देखें तो विली जो है वो पाया जाता है और ये विलीज होते हैं फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस और ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस क्या करते हैं तो इनका मेन काम रहता है यहाँ पे सरफेस एरिया को इंक्रीज करना। और जैसे सरफेस एरिया इंक्रीज होता है वैसे वैसे alimentary cannal में अब्जॉर्प्शन का एबिलिटी भी बढ़ जाता है। और इसी वजह से या फिर ये जो विली जो है ये सिर्फ स्मॉल इंटेस्टाइन में ही पाए जाते हैं, जो कि डिफरेंट टाइप के एंजाइम्स जैसे कि काइम या फिर हम कह सकते हैं जो लाइपेज होता है, इन सारे को भी सिक्रीट करते हैं और अब्जॉर्ब करते हैं जो फैट्स और हम कह सकते हैं कार्ब्स या फिर कार्बोहाइड्रेट्स पाए जाते हैं वाटर के साथ साथ। तो इसलिए यही हमारा करेक्ट आंसर होगा जिसको कि हम नोट कर लेंगे।
Class:CLASS 6-12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।